दे पर्पेंडुकलर फ्रॉम दा ओरिजन तो ए लाइन में इते पॉइंट माइनस दू कॉमा नाइन फाइंड दे एक्वेशन ओप दा लाइन चलिए दिखने हैं कि कैसे हम दोगी प्रॉलम को सौल करेंगे पहले मैं आपको क्वेशन के पार्ट के पर आपको समझा रहेता इक लाइन आपको गिवेशन तो सबसे पहले मैंने एक लाइन को प्लॉट कर लिया है लाइन इस और और फीट को हम लोग एम से रिप्जेंट कर देते हैं तो जब ओरिजन से आपने गिवेल लाइन पे परपेंडुकलर प्लॉट किया है तो वो जो फीट है उसका कॉर्ट आपके पास है माइनस टू कॉमा नाइन और इंदा कॉर्शन इवर सेइंग कि फाइंड ड़ाइन का इक्वेशन आपको निकालना है चलिए देखते हैं कि हम लोग क्या कंसेप्ट यहाँ पर यूज करेंगे लाइन की कुशन अगर आपको रिक्वाइड है तो मैं यहाँ प on a line, suppose अगर आपके पास यह एक line है और line लीपेfinder point given है which is x1, y1 और given line का slope अगर m है then the equation of line is y-y1 is equal to m times of x-x1 के अब दुखчи अगर मैं line l کا equation निकालने जा रहा हो अगर हम लोग l line का equation निकालने जा रहें तो point तो हमें पता है अगर इस line पे किसी point की बात करें तो point is actually minus 2,9 means x1 is your minus 2 and y1 is your 9 तो x1, y1 तो हमारे पास known है the unknown part is m हमें given line का slope नहीं पता है तो चले देखते हैं कि slope हम दोग कैसे निकालेंगे अब यहाँ जो concept required है concept यह है कि अगर दो line है आपस में perpendicular है और suppose एक का slope m1 है और दूसे का slope m2 है तो हमेशा इनका product आपको minus 1 मिलेगा और यह condition के वाल तभी valid है जब दोनों line है आपस में perpendicular है तो यह concept हमें यहाँ पे required होगा दूसा concept जो आपको required है वो यह है कि अगर अगर आपके पास कोई एक line है और line पे दो point given है विच इस x1, y1 and the second point is x2, y2 then the slope of a given line is m is equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1 की यह आपके पास line का slope है अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि o point 0,0 है m point आपके पास minus 2,9 है तो अगर मैं om line के slope को m1 से represent कर दू मैं om line के slope को m1 से represent कर दू तो m1 की value हमारे पास होगी 9 minus 0 divided by minus 2 minus 0 and this will become minus 9 upon 2 की now this is actually m1 अब जैसा मैंने कहा कि अगर दो line हैं आपस में perpendicular हैं तो दोनों की slope का product minus 1 होता है और l line के slope को हमने m से represent किया हुआ है this is m so m into m1 then m into m1 this is always equal to minus 1 because these two line are perpendicular to each other अब m हमारे पास unknown है और m1 की अगर मैं बात करू तो m1 हमारे पास है minus 9 by 2 के this is minus 9 upon 2 and this is equal to minus 1 अब minus से minus से हम पे cancel कर दिजे और m की value हमें मिल जा रही है 2 upon 9 तो देखे point हमारे पास पहले से मौजूद है और slope अभी हमने find out कर लिया है now we are able to claim the equation of a line so the equation of a line is y minus y1 तो y1 कितना है 9 y minus y1 is equal to m times of which is 2 upon 9 into x x minus of minus 2 अभी कुछ नहीं करना है बस आपको given equation को थोड़ा आपको अदर simplify करना है और जब आप इससे simplify करेंगे you will get 9y minus 81 is equal to 2 into x plus 2 k या फिर आप इसे लिख सकते है 2x minus 9y 2x minus 9y plus 4 plus 81 is equal to 0 और this will become 2x minus 9y plus 85 is equal to 0 and finally this is the equation of a line which is required in the given question